हरे कृष्णा दोस्तों, मैं दीपांशु स्वागत करता हूं आपका CGPSC VYAPAM में एक बहुत ही महत्वपूर्ण न्यूज़ के साथ। कल मुख्यमंत्री जी ने एक बहुत ही गंभीर बयान दिया है आरक्षण के मुद्दे पर। जी हां दोस्तों, उन्होंने कहा है कि जो मंडल आयोग की रिपोर्ट थी 27% ओबीसी आरक्षण को लेके, वो जो है उसका आरक्षण छत्तीसगढ़ में ओबीसी वासियों को मिलेगा, साथ में जो एसटी है उनको 32% मिलेगा। इसका मतलब उन्होंने साफ कहा है कि अगर कोर्ट जाना पड़ेगा तो उसके लिए भी आप सभी को तैयार रहना पड़ेगा। मतलब सरकार भी जानती है कि अगर 50% से ज़्यादा आरक्षण बढ़ाया जाएगा तो कहीं ना कहीं भर्तियां रुकेगी और इस पर कहीं ना कहीं स्टे लगेगा या बहुत सारी प्रक्रियाएं होंगी। इसी के मद्देनज़र अगर हम बात करें, आज कैबिनेट मीटिंग है और इस कैबिनेट मीटिंग में यहाँ पे होगा ये कि इस पर जो हाई कोर्ट ने, छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट ने अंठावन परसेंट को असंवैधानिक करार दिया है, उसके बाद वही उसी चीज़ को विधेयक के रूप में फिर से लाया जाएगा और वही चीज़ 1 और 2 दिसंबर को फिर से विधानसभा के विशेष सत्र में लाई जाएगी। कहने का मतलब यह है कि सरकार भी जानती है कि अगर हम ऐसा विधेयक लाएंगे तो वो कोर्ट में फंसेगा और कोर्ट में फंसेगा, भर्तियां रुकेगी, सारी चीज़ें रुकेगी। इसके बीच का रास्ता यही है, सरकार से भी दरखास्त है, अभी भी समय है, क्योंकि सरकार बार-बार क्वांटिफाइड डाटा आयोग और जो रिपोर्ट जो अन्य राज्यों में गए थे अधिकारी, उनकी रिपोर्ट पर आज विचार होगा और विचार होने के बाद वहाँ पे वही फैसला होगा कि अंठावन परसेंट आरक्षण पर विधेयक लाया जाएगा और इक्यासी परसेंट आरक्षण पर संकल्प पत्र लाया जाएगा। मतलब जनसंख्या के आधार पर जो है, अ, आरक्षण मिलेगा। आपको मैंने कल वीडियो में भी बताया था कि जो हमारे आबकारी मंत्री है उन्होंने धरती माँ की कसम भी खाई है कि अगर वो आरक्षण के विषय को सॉल्यूशन नहीं करेंगे तो वो राजनीति छोड़ देंगे। तो कहीं ना कहीं सरकार सब जानती है कि आरक्षण बढ़ेगा तो क्या होगा, कैसे क्या नहीं होगा, सब जानती है। उसके बावजूद ये हो रहा है तो कहीं ना कहीं यहाँ पे बेरोजगार युवाओं के साथ कुठाराघात है, उनके जज्बातों के साथ कुठाराघात है, क्योंकि अभ्यर्थी परेशान है, क्योंकि वो जानता है कि ये मामला जब हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि आरक्षण पचास परसेंट से पचास परसेंट या पचास परसेंट से कम होना चाहिए, तो फिर ये क्यों। आगे आपको मैं मुख्यमंत्री की क्लिप दिखाऊंगा जिसमें मुख्यमंत्री ने एग्जैक्ट अपने वर्डों में, अपने शब्दों में क्या कहा है वो आप सुनिएगा ज़रूर। लेकिन ये है एक गंभीर मुद्दा। आज बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है क्योंकि आज कैबिनेट मीटिंग है और कैबिनेट मीटिंग में सारी चीज़ें आप लोगों को समझ आ जाएगी, सारा चीज़ खेल समझ आ जाएगा। और उसके बाद जाहिर सी बात है, कल भानु प्रतापपुर उपचुनाव के जब प्रचार के लिए गए थे तो उनको खासा विरोध दर्ज किया गया था, उनका, मंत्रियों का जो जा रहे प्रचार करने के लिए उनका। तो सरकार उससे बचने के लिए आज एक बड़ा कदम उठा सकती है। तो कहीं ना कहीं ये उनके लिए तो अच्छी बात है, लेकिन बेरोजगार अभ्यर्थियों के लिए नुकसानदेह, क्योंकि फिर से अगर कोर्ट जाएगा, फिर से आरक्षण पर स्टे मिलेगा तो आखिर भर्तियां कब निकलेगी।
मध्य प्रदेश में भी ये सारी चीज़ें हुई थी, पर मध्य प्रदेश में कंटिन्यू अभी वहाँ मैंने आपको बताया था कि एक लाख भर्ती के लिए कहीं ना कहीं पटवारी के सत्ताईस सौ पदों पर भर्ती विज्ञापन भी जारी हो गया। फॉरेस्ट गार्ड, स्टेनोग्राफर, सहायक ग्रेड तीन, सारी पर भर्तियों का विज्ञापन भी जारी होने वाला है उनका। तो कहीं ना कहीं वहाँ पे अब उन युवाओं के लिए राहत की खबर है मध्य प्रदेश की, लेकिन छत्तीसगढ़ के युवाओं के लिए अभी भी बहुत ही दयनीय स्थिति बनी है और इसको सरकार को सोचना होगा, राजनीति के ऊपर उठकर बेरोजगारों के लिए यहाँ पे करना होगा, अन्यथा अभ्यर्थियों का साफ-साफ कहना है कि आने वाले चुनाव में अगर भर्तियां नहीं की जाती, भर्ती तो के साथ-साथ नियुक्तियां नहीं की जाती, तो इस सरकार को मज़ा चखाया जाएगा, ऐसा अभ्यर्थियों का कहना है, बेरोजगार अभ्यर्थियों को कहना है। और ये उन अभ्यर्थियों को कहना है जो एक-एक पैसा बचा बचा के बचा बचा के पिछले पाँच साल से पढ़ रहा है। बहुत ही दयनीय स्थिति है छत्तीसगढ़ के बेरोजगारों की, क्योंकि वो इतना मेहनत कर रहा है, अपना तन मन और धन लगा के वो पूरा का पूरा अपने आप को पढ़ाई में झोंक दिया है और उसके बाद उसको परिणाम में ये देखने को मिलता है कि आरक्षण के विषय में भर्तियां फंस रही है, आरक्षण के विषय में ये हो रहा है, आरक्षण के विषय में ये हो रहा है। आखिर वो बच्चा करे तो करे क्या, वो अभ्यर्थी करे तो करे क्या, क्योंकि उसको तो चाहिए वैकेंसी और उस वैकेंसी के लिए वो तैयारी कर रहा है और कब से कर रहा है और कंटिन्यू कर रहा है और आगे भी करेगा, लेकिन जब तक वैकेंसी ही नहीं आएगी तो वो आखिर हताश हो जाएगा और इस हताशा का परिणाम ये होगा कि सरकार को वो चुनाव में वोट नहीं देगा। और अभी भी सरकार के पास एक साल का समय है। हमारे पास हमने कुछ पोल जो है जनरेट किए थे और उस पोल का रिजल्ट हम आने वाले समय में आपको दिखाएंगे कि किस प्रकार से अभ्यर्थियों में इस वर्तमान जो शिक्षित बेरोजगार है, उस शिक्षित बेरोजगारों का वर्तमान सरकार के खिलाफ किस प्रकार से आक्रोश निकल के आ रहा है। कारण है बेरोजगारी, आरक्षण का मुद्दा, ये दो इतने इंपॉर्टेंट मुद्दे हैं जिससे जो युवा हैं, वो युवा है उसमें एक आक्रोश नजर आ रहा है और वो आक्रोश वोट के रूप में किसी दूसरे पार्टी को जाते हुए दिखेगा। तो सरकार के पास अभी समय है कि वो शिक्षित बेरोजगार युवाओं को अपने पक्ष में कुछ मात्रा में ले सकते हैं, क्योंकि कहीं ना और उस दिक्कतों का सामना उस तभी होगा जब भर्ती परीक्षा सहित आप नियुक्तियां देंगे तभी होगा, अन्यथा बीच में भर्ती को अगर आप लटका भी देंगे तो भी यहाँ का युवा कहीं ना कहीं यही चाहेगा कि ये सरकार को मज़ा चखाया जाए। फिलहाल यहाँ के युवाओं की तो यही आवाज़ है। हम किसी पार्टी के विरोध में या अपोज में नहीं कहते, हमको राजनीति से कोई दिक्कत नहीं है, जिसको जो करना है करिएगा, लेकिन यहाँ पे युवाओं के मन में क्या चल रहा है ये हमारा मकसद है, ताकि ये जो मीडिया है इसका सरकार पर एक सकारात्मक जो है परिणाम युवाओं के लिए देखने को मिले। इसके अलावा हमारा कोई भी स्वार्थ नहीं है। फिलहाल आने वाले समय में आप आगे जो है वीडियो देखिएगा मुख्यमंत्री का, उन्होंने क्लिप में क्या कहा, उसके बाद नीचे कमेंट करके बताइए आप क्या सोचते हैं।
रख के जन मंडल कमीशन के जन सिफारिश है ओकर आधार पे आरक्षण हमन करबो। पिछड़ा वर्ग ला अभी तक के चौदह परसेंट तो पचास परसेंट के नीचे करबे तो वो चार छह परसेंट बाची हमर कहीं बाँचबे नहीं करें। तो ऐसे स्थिति में हमन ला सब साथ रहे लगी। विधानसभा में तो हमन पारित करबो, ओकर बाद कोर्ट कचहरी वगैरह होही, तीनों में थोड़के लड़े लगी, बचत जगह भी जाए लगी। और अभी टहल भैया कहा है दिल्ली जाए पड़े, दिल्ली जाबो कहा थे तो पक्का जाए लगी, है ना। तो सब ला अपन हक अधिकार पर हमेशा हमें सचेत रहना चाहिए, लड़ाई लड़ना चाहिए। सफलता असफलता तो ऊपर के हाथ में। अब भक्त माता कर्म, तुम भक्त माता कर्मा पूजा करते हो, भक्त माता भगवान कृष्ण के, और कृष्ण भगवान उपदेश दे कि कर्म के फल की इच्छा मत कर, है ना। कर्म तोर हाथ में है, फल देना नहीं देना ऊपर वाले के हाथ में है। हम मतलब कर्म करते रहना है और कर्मा माता के तुम सब वंशज, हम सब ला मिलकर कर्म करना है। अभी।
तो आशा करता हूं कि इस ठंड भरी दिन में आपका आज का दिन अच्छा जाएगा। जो भी खबर आप लोगों के लिए आएगी हम आपको अपडेट कर देंगे। फिलहाल वीडियो यहीं तक। अच्छा लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक शेयर करें, लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।